हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि jssc je का जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया है, तो आप सबको पता होगा कि jssc je का एग्ज़ाम सिर्फ एक ही दिन में कंडक्ट नहीं हुआ है, ये अलग-अलग दिन में दोस्तों यहाँ पे कंडक्ट कराया गया है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों यहाँ पे normalization होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि किस तरह से इसका normalization किया जाएगा, क्योंकि इससे जो normalization होता है उसका तीन ट्रिक होता है, ठीक है। यहाँ पे तीनों में एक्सप्लेन करेंगे, तीनों में से कौन सा, अ, ट्रिक को इस्तेमाल करके यहाँ पे normalization किया जाएगा वो हम आपको दोस्तों बताएंगे। ये जो हम बताने वाले हैं वो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू बताने वाले हैं। और यहाँ पे दोस्तों एक एग्जाम्पल हम दोस्तों यहाँ पे अपने नोटबुक में लिए हैं, ठीक है, और उसके थ्रू हम आपको समझाएंगे और आपको पूरा क्लियरली समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और उससे पहले हम ये बताना चाहते हैं कि शिफ्ट वन यानी दोस्तों पेपर वन जो हुआ था उसका normalization देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगा। इट्स में भी हो सकता है कि शिफ्ट, अ, जो पेपर टू था उसका normalization देखने को ना मिले क्योंकि वो कोर पेपर था, ठीक है, लेकिन पेपर वन में आपको हंड्रेड परसेंट normalization देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको बताते हैं। अब यहाँ पे मान लेते हैं दोस्तों जो एग्जाम हुआ, ठीक है, पहला दिन एग्जाम हुआ, उसमें दोस्तों कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम मानते हैं कि पांच स्टूडेंट जो सो यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट किए हैं, ठीक है। पांचों में से फर्स्ट का आया है दस नंबर, दूसरे का बारह, तीसरे का पंद्रह, चौथे का तीस और पांचवे का चालीस नंबर, ठीक है। तो अगर इसका हम रेशियो निकालें, रेशियो निकालें यानी दोस्तों सबको ऐड करेंगे उसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो रेशियो आएगा ट्वेंटी वन पॉइंट फोर। ये हो गया शिफ्ट वन का, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों फॉर एग्जांपल शिफ्ट टू में मान लेते हैं किसी स्टूडेंट का आया है पंद्रह, फिर बीस, फिर पच्चीस, फिर सत्तर, फिर अस्सी, ये नंबर अलग-अलग स्टूडेंट का है। तो अगर हम शिफ्ट टू के स्टूडेंट का अगर यदि हम रेशियो निकालते हैं तो यहाँ पे आता है दो सौ दस बटे पाँच is equals to forty two, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों फोर्टी टू आ गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं शिफ्ट वन का रेशियो था दोस्तों ट्वेंटी वन पॉइंट फोर और शिफ्ट टू का रेशियो था फोर्टी, फोर्टी टू आया है, ठीक है। इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट तय है कि शिफ्ट वन का जो नंबर है वो यहाँ पे बढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पे अब तीन केसेस बनते हैं, ठीक है। तीन केसेस किस तरह से बनते हैं वो हम आपको बता देते हैं। या तो दोस्तों शिफ्ट वन के, अ, स्टूडेंट को सिर्फ नंबर जो सो बढ़ा दिया जाए और उसका जो रेशियो है वो इस प्रकार आ जाए कि शिफ्ट टू के रेशियो के इक्वल हो जाए, यानी दोस्तों यहाँ पे अप्रॉक्स बीस नंबर आपको जो सो बढ़ोतरी मिलेगा शिफ्ट वन में, अगर यदि इस प्रकार से रेशियो आता है तो। ये हो गया पहला केस। दूसरा केस ये है, या तो दोस्तों शिफ्ट टू के स्टूडेंट का नंबर को कम कर दिया जाए, ठीक है। अगर ऐसा भी किया जाता है तो उसका भी रेशियो दोस्तों यहाँ पे इक्वल हो जाता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये दोनों ट्रिक काम नहीं करने वाला है, इस तरह से normalization यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे अस्ट-, जो सो नंबर जो सो बहुत ही ज़्यादा जो सो डिफर कर जाता है, ठीक है। किसी का दस, किसी का बीस नंबर, किसी का तीस नंबर, इस तरह से दोस्तों यहाँ पे जो सो नंबर जो सो डिफर कर जाता है, किसी का कम हो जाता है, किसी का ज़्यादा हो जाता है। तो अब यहाँ पे किस तरह का जो सो इस्तेमाल किया जाएगा ट्रिक वो हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए रेशियो को इस तरह से सेट किया जाएगा, ठीक है, रेशियो को इस तरह से सेट किया जाएगा कि शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के रेशियो का फिर से रेशियो निकाला जाएगा, ठीक है। जैसे शिफ्ट वन का रेशियो आया था 21.4 और शिफ्ट टू का रेशियो आया था 42। अब इसका फिर से अगर यदि हम रेशियो निकालेंगे तो आएगा दोस्तों 21.4 plus 42 divide by two is equals to आएगा 10.3। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि 10.3 नंबर शिफ्ट वन के स्टूडेंट को, सभी स्टूडेंट को फायदा होगा 10.3 नंबर, और यहाँ पे शिफ्ट टू के स्टूडेंट को 10.3 नंबर को कम किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो सो ज़्यादा नंबर डिफर नहीं करेगा। कैसे, पिछले वाला ट्रिक में क्या था कि यहाँ पे दोस्तों 20 नंबर का बढ़ोतरी हो जा रहा था और यहाँ पे जो सो तीसरे केस में यहाँ पे है कि सिर्फ 10.3 नंबर का दोस्तों यहाँ पे नंबर बढ़ोतरी हो रहा है और शिफ्ट टू में 10.3 नंबर का दोस्तों यहाँ पे कम किया जा रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे दोस्तों normalization किया जाएगा। तो आप I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा, ठीक है। और समझ आया तो हमारे चैनल से बने रहिएगा, हम स्टूडेंट से रिलेटेड और जॉब रिलेटेड वीडियो लेकर के आते रहते हैं। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। हालांकि दोस्तों यहाँ पे jssc je का आंसर की बहुत ही जल्द आने वाला है, तो वो भी हम आपको अपडेट कर देंगे।